रोशनी कुशिल जैस्वाल को प्रेगनेंट करना पड़ेगा उसके साथ बलातकार करना पड़ेगा उसके घर पे पहुँचके उसकी मा उसकी बेटी जो की 16 साल की बेटी है उसको बताने पहुँची कि उसका बाप उसका पती किस तरह से दूसरी महिलाओं के साथ बलातकार कर करने के लिएं上 अबहदर करने के लिए उसने मेरे नाम पूरा लिगंगे रोष्णी खेली जयस्वाल को प्रेगनेंट करना पड़ेगा उसके साथ बलातकार करना पड़ेगा तब जाके उसका मुझ बंद होगा मेरा मुझ बंद करने के लिए उसने मुझे प्रेगनेंट करने की दमकी दी जिसकी खिलाफ मैंने डीम और कमिशनर सर के खिलाफ के ऑफिस में अप्लिकेशन लिखा और इस तरह से दूसरी महिलाओं के साथ बलातकार करनी के धमकी दे रहा है। अगर बलातकारी ऐसा है सैफरान राजेश सिंग जैसा है और उसका घर मुझे पता है जो मेरे ही शेहर बाबा विशुनात की नगरी काशी में रहता है तो मुझे उसके घर पे जाके उसकी बीवी उसकी बेटी उसकी मा को जरूर बताना चाहिए कि वो क्या है। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूं कि सोशल मेडिया प्लाटफॉर्म पर अगर कोई भी इंसान आपको इस तरह से बलातकार करने की दमकी दे रहा है। और अगर आपको पता है कि उसका नाम उसका पता क्या है चुप मत बैठिये। मैं हर उस महिला के सपोर्ट में आज आवाज उभा रही हूं जो इन जैसे बलातकारियों के चपेट में आजाती है। पिछले चार साल से शॉट फॉर्म में रोकुजा लिख लिख के मेरा नाम खराब कर रहे थे और मेरे घर मुझे कभी भी कुछ भी बोल देना कि मैं अपने घर से पैसा लेके दुबई भागी हूं या मैं ऐसी हूं मैं वैसी हूं पिछ भी कुछ लिख रहे थे शॉट फॉर्म में रोकुजा लिख लिख रहे थे मैंने का कि कुट्ता है भौक रहे यह कम से कम धाईसो पन्ने का फोटो स्टेट है जिसमें सारी चीजें लिखी हूई है पहले इस्तमाल करो फिर विश्वास करो को सही में पॉलो करती कंग्रेस की नियका बी है चाहिए जिस के से योगी सरकार में बहुटर चलवाती है इन जैसे घर कवक बिडोजर चले गा और सैफरॉन राजेश सिंग नहीं इसका नाम होगा आजसे बलातकारी राजेश सिंग इसके घर में इसके महले में यह सारे फोटा स्टेट मैंने हर में बाटके आएं कि आपके महले में रहता है यह बलातकारी सैफ्रॉन राजेश सिंग जो दूसरे कि मैं भी किसी की माँ हूं मेरा नौ साल का बेटा है मैं भी किसी की बीवी हूं मेरे पती का कुन खौलेगा कि नहीं जब उसकी बीवी को इस तरह से बलातकार करने की दम कि आ बस ऐसे बलातकारियों से अपनी मां पेहन बेटियों को बचाएं भी भाजपा के लोग तीन लोग गिरफतार हुए थे हर जहां पर बलातकार की बात होती है वहां बाजपा और आरसेस के लोगी शामिल होते हैं मैं इसमें अभी कोई पॉलिटिकल बात नहीं करना चाहते मैं हर महिला के लिए आवाज उठा रही हूं और एसे बलातकारियों से बचें वो यह जो लिख सकता है इनके दोस्त अभी बाहर आके कह रहा है कि उसने बलातकार अभी किया नहीं है उसने लिखा है तो एसे दोस्तों को मैं कहना चाहूंगी कि वह दोस्त कह रहा है कि अभी वह उसने किया नहीं है बलातकार आप उसको बलातकारी मत बोलिए उसने जिफ लिखा है तो जो लिख सकता है 5000 लोगों के बीच में मेरे लिए वो करने में चुके का क्या मुझे अकेला पाके कहीं पर भी मैं हर वक्त अपने बॉडिगार्ड लेकर नहीं गूमती हूं हर वक्त तो चार साल से चल ला था इसे पहले आप अधिकरे पास घ्रीज शिकार करने की ती मुझे इंसाफ मिला था तो आज एक बर फिर से बलातकार करने की दमकी आई है जो भी महिलाएं ऐसे डर जाती है या छोड़ देती है मैं उन सब से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर ऐसे लोगों को छोड़ते हुए आएंगे तो कभी आपकी बेहन आपकी बेटी आपकी बीवी कोई भी हो सकती है तो इन जैसे लोगों को बिलकुल नहीं चोड़ना है इनके खिलाफ आवाज उठानी है और महिला सशक्तिकरन की मिसाल पैदा करनी है तैंक्यू